नमस्कार, कैपिटल टीवी की स्पेशल स्टोरी देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ रोहित कुमार। यूपी में कई राजनीतिक पार्टियां सक्रिय हैं, कुछ राष्ट्रीय हैं तो कुछ क्षेत्रीय। उनमें से एक Samajwadi पार्टी भी है। इन सभी पार्टियों की अपनी अपनी खासियत है। कोई मुसलमानों की राजनीति करता है तो कोई दलितों की। लेकिन सपा की बात थोड़ी अलग है, ये गुंडों की राजनीति करते हैं। यानी कि इनकी पार्टी में जितने गुंडे और अपराधी आपको देखने को मिलेंगे उतने शायद किसी और पार्टी में नहीं। कोई एमएलए बना बैठा है तो कोई एमपी। लेकिन जब से यूपी में योगी की सरकार बनी है तब से इन गुंडों माफियाओं पर लगाम कसने की लगातार कोशिशें की जा रही हैं और इस मुहिम में देश की अदालतों का भी साथ पूरी तरह से मिल रहा है। हाल ही में मेरठ की जिला अदालत ने Samajwadi पार्टी के हिस्ट्री शीटर विधायक Rafiq Ansari की जमानत याचिका खारिज कर दी है। सोमवार यानी कि 10 जून को उनकी दो जमानत अर्जियों पर सुनवाई के बाद मेरठ की जिला अदालत के एडीजी 9 ने यह फैसला सुनाया है। 101 गैर जमानती वारंट जारी होने के बावजूद Rafiq Ansari अदालत में पेश नहीं हो रहे थे। यह वारंट 32 साल पुराने एक केस में जारी हुए थे जिसमें मुस्लिम समुदाय की दो जातियां आपस में भिड़ गई थी। रफीक 27 मई 2024 से जेल में बंद हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक इलाहाबाद हाई कोर्ट से गैर जमानती वारंट जारी होने के बाद 27 मई को Samajwadi पार्टी के विधायक Rafiq Ansari को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था। उनकी गिरफ्तारी लखनऊ से हुई थी। उसके बाद उन्हें मेरठ जेल में शिफ्ट कर दिया गया था। न्यायिक हिरासत के 14 दिन पूरे होने के बाद Rafiq Ansari के वकीलों ने मेरठ जिला सत्र न्यायालय में दो अलग-अलग जमानत अर्जियां दाखिल की थी। इन दोनों अर्जियों की सुनवाई अतिरिक्त जिला व सत्र न्यायालय 9 ब्रजेश मणि त्रिपाठी की अदालत में हुई थी। अदालत Rafiq Ansari के वकीलों द्वारा पेश की गई दलीलों से संतुष्ट नहीं हुई। दोनों जमानत अर्जियां खारिज कर दी गईं। जिला अदालत के फैसले के बाद अब सपा विधायक को जेल में ही रहना होगा। Rafiq Ansari के वकील अब जमानत अर्जी दाखिल करने के लिए इलाहाबाद हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटा रही है। हालांकि उच्च न्यायालय में फिलहाल गर्मी की छुट्टियां चल रही हैं, जिसकी वजह से सुनवाई में देरी हो सकती है। इस बीच Samajwadi पार्टी के नेताओं ने जेल में Rafiq Ansari से मिलकर उनका हालचाल जाना। बताते चले कि सपा विधायक Rafiq Ansari जिस मामले में जेल में बंद हैं वह साल उन्नीस सौ बानवे का है। तब हापुड़ रोड पर मांस की दुकानों को लेकर मुस्लिम पक्ष के अंसारी और कुरैशी जातियों के लोग बीच आपस में भिड़ गए थे। इस दौरान हिंसक हो गई भीड़ ने आगजनी के साथ तोड़फोड़ की थी। इस हिंसा की दो अलग-अलग एफआईआर मेरठ के लिसाड़ी गेट और नौचंदी थानों में दर्ज की गई थी। तब पुलिस ने Rafiq Ansari के साथ हाजी बुड्डू को भी नामजद आरोपी घोषित किया था। रफीक और हाजी बुड्डू सहित कुल 22 लोगों के खिलाफ पुलिस ने साल उन्नीस सौ पंचानवे में अदालत में चार्जशीट दाखिल की थी। इन सभी पर आईपीसी की धारा एक सौ सैंतालीस, चार सौ सत्ताईस।
और 436 के तहत कार्रवाई की गई थी। इस केस में Rafiq Ansari अदालत में हाजिर नहीं हो रहे थे। रफीक के खिलाफ साल उन्नीस में पहला गैर जमानती वारंट जारी किया गया था। तब से अब तक उनके खिलाफ अलग-अलग मौकों पर 101 गैर जमानती वारंट जारी हो चुके हैं। इस दौरान रफीक के खिलाफ सीआरपीसी की धारा बयासी के तहत कुर्की की भी कार्रवाई की गई थी। कुर्की के बावजूद Rafiq Ansari कोर्ट में पेश नहीं हुए। इसके बाद हाई कोर्ट ने डीजीपी को Rafiq Ansari को गिरफ्तार करने का आदेश दिया था। इस मामले से पहले भी Rafiq Ansari के खिलाफ वारंट जारी हो चुके थे। 30 जनवरी 2020 को Rafiq Ansari के खिलाफ मेरठ की एक अदालत ने 13 पुराने एक मामले में गिरफ्तारी का वारंट जारी किया था। दरअसल साल 2007 में नगर निगम के एक ठेकेदार ने आरोप लगाया था कि Rafiq Ansari ने उनके ऊपर चाकू से हमला किया है। इस हमले में चार साल बाद 2011 में चार्जशीट दाखिल हुई थी। हालांकि रफीक की गिरफ्तारी नहीं हो पाई थी। साल 2022 में हुए विधानसभा चुनावों में भाजपा ने Rafiq Ansari पर आरोप लगाया था कि उन्होंने नामांकन के दौरान दिए गए अपने शपथ पत्र में खुद पर दर्ज मुकदमे की बात छिपाई थी। आखिरकार 27 मई 2024 को मेरठ की नौचंदी पुलिस ने मेरठ शहर से वर्तमान विधायक Rafiq Ansari को लखनऊ से गिरफ्तार करके जेल भेज दिया था। मेरठ पुलिस को सपा विधायक हाजी Rafiq Ansari की कई दिनों से तलाश थी। मेरठ एसएसपी रोहित सिंह साजवान ने सीओ सिविल लाइंस अभिषेक तिवारी के नेतृत्व में विधायक की गिरफ्तारी के लिए टीम गठित की थी। पुलिस टीम कई बार विधायक के मेरठ आवास पर पहुंची, लेकिन वो वहां नहीं मिले। पता चला वो कहीं चुनाव प्रचार में गए थे, जिसके बाद पुलिस लगातार उनकी गिरफ्तारी के लिए दबिश दे रही थी, तब जाकर उनकी गिरफ्तारी हो पाई। कौन है हाजी Rafiq Ansari? मेरठ की शहर विधानसभा सीट से हाजी Rafiq Ansari दूसरी बार लगातार विधायक रहे। बीजेपी के कद्दावर नेता डॉक्टर लक्ष्मीकांत वाजपेयी को भी हाजी Rafiq Ansari ने चुनाव में हराया था। वो AKHILESH YADAV के भी बेहद करीबी माने जाते हैं। उनकी गिनती नेताजी मुलायम सिंह यादव के भी बेहद करीबियों में की जाती है। इसके बाद वो AKHILESH YADAV के करीब आ गए। Rafiq Ansari की गिरफ्तारी के बाद बार-बार यही चर्चा की जा रही है कि आखिर वो 100 से ज्यादा वारंट जारी होने के बाद भी कोर्ट में पेश क्यों नहीं हुए? क्या वो किसी नेता के कहने पर पेश नहीं हो रहे थे? दरअसल सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे में Rafiq Ansari समेत 30 से 40 अज्ञात लोगों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की गई थी। इस मामले में 22 आरोपियों को बरी किया जा चुका है, लेकिन Rafiq Ansari कभी कोर्ट में पेश हुए ही नहीं। उनके खिलाफ एमपी एमएलए MEERUT COURT ने आईपीसी की धारा 147, 436 और 427 के तहत 101 गैर जमानती वारंट जारी हुए, लेकिन वो कोर्ट में कभी भी पेश नहीं हुए, जिसके बाद कोर्ट उनकी याचिका को रद्द कर दिया गया और पुलिस महानिदेशक को गिरफ्तारी के निर्देश दिए गए थे।
बता दें कि Rafiq Ansari बस एक नमूना है, सपा के तार तो मुख्तार अंसारी जैसे बड़े माफियाओं से भी जुड़े रहे। उनके देहांत के बाद अखिलेश माफिया के परिवार वालों से मिलने भी गए, जो दर्शाता है कि गुंडों और माफियाओं से सपा का कितना गहरा रिश्ता रहा है। इस पर केशव प्रसाद मौर्य का बयान भी सामने आया था। मुख्तार अंसारी के परिवार से मुलाकात को लेकर डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने सपा मुखिया अखिलेश पर निशाना साधा था, जिस पर मुख्तार के भाई और सांसद अफजाल अंसारी ने पलटवार भी किया था। उन्होंने कहा था कि केशव प्रसाद मौर्य खुद माफिया हैं, एक समय उनके ऊपर खुद 16 मुकदमे दर्ज थे और वो 302 के मुलजिम हैं। इससे पहले जब AKHILESH YADAV से केशव प्रसाद मौर्य की टिप्पणी के बारे में पूछा गया कि Samajwadi पार्टी हमेशा गैंगस्टरों का समर्थन करती है, तो इस पर सपा मुखिया ने कहा था कि उनसे यानी कि केशव प्रसाद मौर्य से बड़ा अपराधी कोई नहीं हो सकता। दरअसल AKHILESH YADAV 7 अप्रैल को मरहूम मुख्तार अंसारी के निधन पर शोक संवेदना व्यक्त करने उनके पैतृक घर गाजीपुर आए हुए थे और उनके बड़े भाई अफजाल अंसारी के साथ वहां मौजूद लोगों के साथ घर के लोगों में शामिल हुए थे। उनके जाने के बाद अफजाल अंसारी ने पत्रकारों से बातचीत में यूपी के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य की AKHILESH YADAV को अहंकारी बताए जाने वाले बयान पर पलटवार करते हुए उन्हें माफिया और बेशर्म कह दिया था। इसके अलावा अफजाल अंसारी ने कहा था कि केशव प्रसाद मौर्य के ऊपर 16 मुकदमे दर्ज हैं, वो 302 के मुलजिम हैं और खुद माफिया हैं। विधायकी हार गए, ये वो बेशर्म लोग हैं जो हारने के बाद भी पद स्वीकार कर लेते हैं। ऐसे लोग लंबी लंबी बातें करते हैं। आगामी चुनाव को लेकर अफजाल अंसारी ने कहा था कि केशव प्रसाद मौर्य हो या योगी आदित्यनाथ या केंद्र सरकार, जनता के सामने उनका तिलस्म टूट चुका है। उन्होंने सारे देश को नुकसान पहुंचाया है। ईवीएम, इलेक्ट्रॉल बॉन्ड जैसे मुद्दे दबा दिए गए हैं। इसके बाद लगातार पलटवार का सिलसिला शुरू हो गया। मीडिया से बात करते हुए डिप्टी सीएम ने AKHILESH YADAV के मुख्तार अंसारी के घर जाने के संबंध में सवाल पूछा तो उन्होंने कहा था कि मुख्तार अंसारी सपा की बीमारी है, बीजेपी पूरी तरह से स्वस्थ है। Samajwadi पार्टी हमेशा गैंगस्टरों का समर्थन करती है। इसके अलावा AKHILESH YADAV ने भी पलटवार किया था। AKHILESH YADAV ने कहा था कि केशव प्रसाद मौर्य से बड़ा गुंडा कौन हो सकता है। आप अगर गुंडों की तस्वीर देखोगे तो उनकी भी तस्वीर लगी मिलेगी। इस वक्त लोकतंत्र पर हमला हो रहा है। इस देश के लोग इस लोकतांत्रिक सरकार के खिलाफ मतदान करेंगे। वहीं मुख्तार अंसारी के आवास पर जाने के बाद AKHILESH YADAV ने कहा कि जो छवि पेश की गई है वो असली नहीं है। उनकी मौत पर भारी संख्या में लोग एकत्रित हुए। क्या हम यह नहीं देख सकते कि उनके साथ भेदभाव हुआ? हम देख सकते हैं कि भाजपा सरकार पर विदेशी धरती पर हत्या का आरोप लगाया जा रहा है। अब हम उनकी मौत पर सरकार पर आरोप लगा रहे हैं, इसमें गलत क्या है?
गौरतलब है कि मुख्तार अंसारी का 28 मार्च को कार्डियक अरेस्ट की वजह से निधन हो गया था। बांदा जेल में उसकी तबीयत अचानक बिगड़ गई थी, जिसके बाद उसे मेडिकल कॉलेज में इलाज के लिए भर्ती कराया गया था। यहां करीब एक घंटे के इलाज के बाद डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया था। बता दें कि सपा नेता लगातार मुख्तार अंसारी की मौत पर सवाल खड़े कर रहे हैं, लेकिन मेडिकल रिपोर्ट में यह साफ है कि उनकी मौत में किसी प्रकार के जहर का इस्तेमाल नहीं किया गया था। ये बस सपा के मुस्लिम वोट को अपनी ओर खींचने का तरीका है और कुछ नहीं, और इसके लिए सपा माफियाओं को भी खुदा बना सकती है। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए Capital TV uttar pradesh. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।